दोस्तों, astrology logic चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। आज अपने इस वीडियो में बात करेंगे health issues in astrology. आपके सिर से लेके पाँव तक कौन सा भाव किस चीज़ को दिखाता है उसके बारे में बात करेंगे। किस भाव से आपको ज्ञान करना है। अगर आपके पेट में दर्द रहता है, कब्जी रहती है तो क्यों रहती है, किस वजह से रहती है। आपके छाती में दर्द रहता है, फेफड़ों में दर्द रहता है तो क्यों रहता है। आपके हड्डियों में दर्द है तो क्यों रहता है, किस वजह से रहता है, कहाँ कौन सा भाव का मालिक है। आपके वाणी में हकलाहट, बोलने की दिक्कत, समस्याएं, आपके सिर में दर्द, वो सारी चीज़ें इस आपके सामने चार्ट बना हुआ है, उसमें बात करेंगे अपने। तो वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए, आपका पहला भाव जो है, लग्न भाव जो है सिर का होता है। पहला भाव आपके सिर, रंग और कद और दिमाग को दर्शाता है। आपका सिर दर्द जो होता है वो पहले भाव से देखा जाता है कि कौन सा भाव कैसे पीड़ित। अगर रोग का मालिक, छठे भाव का मालिक लग्न में आ जाए तो सिर आपको हेडेक, माइग्रेन से संबंधित दिक्कत समस्याएं हो सकती है। बाकी अपने ग्रहों के कारकत्व को भी जानना जरूरी है, ग्रहों को भी देखना जरूरी है। पहला भाव आपके सिर, रंग, कद और दिमाग को दर्शाता है। दूसरा भाव, अगर आपके वाणी में हकलाहट होती है, तुतलापन होता है, वाणी में बोलने में दिक्कत समस्याएं होती है, आंखों में दिक्कत समस्याएं होती है, वो दूसरे भाव से देखी जाती है। चेहरे पे काफ़ी फुंसियाँ हैं, चेहरे पे काफ़ी दाग धब्बे हैं, वो सारे आपके यहाँ दूसरे भाव से देखे जाते हैं। मुख, वाणी और नेत्र, आपका एक आंख जो है वो आपका इस भाव से दूसरा भाव से देखा जाता है। और आपका तीसरा भाव से जो है वो देखा जाता है भुजा, कंधे और श्वास नली। किसी को श्वास लेने में दिक्कत समस्याएं होती है, मतलब तीसरे का मालिक या छठे भाव का मालिक तीसरे में आने से आपको श्वास संबंधी दिक्कत समस्याएं, भुजा और कंधे से संबंधित दिक्कत समस्याएं जरूर हो सकती है। चौथा भाव है छाती, फेफड़ा और आपका एक हार्ट का एक पार्ट इधर का, क्योंकि मन जो है वो आपका चौथा भाव में दिखाता है, तो छाती और फेफड़ा आपके चौथे भाव में है। पंचम भाव से आपके देखे जाते हैं पीठ, पीठ संबंधी दिक्कत समस्याएं होती है, पेट, स्टमक प्रॉब्लम होता है, किसी को स्टमक में दर्द रहता है, पेट में दर्द रहता है। हार्ट, हार्ट जो होता है, हार्ट अटैक जो देखा जाता है वो पंचम भाव से देखा जाता है, क्योंकि प्रेम भाव का जो मालिक है वो पंचम भाव का ही होता है, तो हार्ट जो है, प्रेम जो है आपका पंचम भाव में है, तो पेट, हार्ट, आपके स्टमक पंचम भाव से देखे जाते हैं। छठे भाव से आपकी आंतें, किडनी देखी जाती है, आंतें किडनी देखी जाती है। किडनी समस्या, दिक्कत समस्या अगर देखनी हो तो छठे भाव से देखी जाती है।
सातवें भाव से आपके गुप्त अंग और जननांग देखे जाते हैं। गुप्त अंग जो है आपके वो सात सप्तम भाव से देखे जाते हैं। सप्तम भाव आपके गुप्त अंगों के बारे में बताता है। उनमें कोई दिक्कत समस्याएं होती है, मतलब सप्तम भाव का मालिक या तो पीड़ित होगा या छः आठ बारह का मालिक युति संबंध सप्तम भाव में बन रहा हो तो दिक्कत समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अष्टम भाव से आपका गुदा और अंडकोश देखा जाता है। नौवें भाव से आपकी जांघें, जिगर और पीठ देखा जाता है। जो पीछे वाला साइड होता है, पीठ, नितंब जो होता है, पीठ जांघें होती है, वो पीछे वाला जो साइड होता है वो आपके नवम भाव से देखा जाता है। दसम भाव से घुटने देखे जाते हैं और पैर का मध्य भाग, बीच वाला जो भाग होता है, घुटने जो होते हैं वो आपके दसम भाव से देखे जाते हैं। टांग, पैर का पिछला भाग जो होता है, टांगे जो होती है, पैर का पिछला भाग जो होता है वो आपके ग्यारहवें भाव से देखा जाता है। नींद लेना, आंख, एक दूसरी आंख आपकी, पहली आंख आपकी दूसरे भाव से और दूसरी आंख आपकी बारहवें भाव से देखी जाती है। तलवा जो पैर का तल होता है, पैर का जो तलवा होता है वो आपके बारहवें भाव से देखा जाता है। तो अगर इन सब में कोई भी दिक्कत समस्याएं होती है, मतलब उस भाव से रिलेटेड आपको दिक्कत ज़रूर होगी। आगे अपने ग्रहों के बारे में बात करेंगे। ग्रहों से आपको कैसा कारक, कौन से चीज़ों का कारक ग्रह है तो जिससे आपको दिक्कत समस्याएं होती है। तो दोस्तों आपको अब मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में ग्रहों के बारे में। चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जय माता दी।